हलो बच्चो आज के वीडियो में हम देखेंगे आज ए किलास में हम देखेंगे खक्चा 5 हमारा परवेस परसिदी विध्याले से इसका लेशन नमर पार्थ है 17 ऑनि 17 और बिश्यमे भारत तो बहुत ही अच्छा पार्थ है हम बिश्यमे हमारे भारत के क्या इस्तिरिय है तो के संबन्द में हम इस वीडियो में नहीं जार के जनकारी प्राप्त करेंगे तो सभी बच्चे पार्ट के लिए ध्यान पूर्वक सुनेंगे और पढ़ेंगे उसके साथ जो यूपी टैट की द्यारी कर रहे हैं उनके लिए भी खास वीडियो इंपर्टेंट है क्योंकि इसम परते हैं पार्ट हमारी प्रित्वी महा सागर आवम महांदी हमारे प्रित्वी लगभग गोल आकार की है यह प्रित्वी का आप यह देख रहे हैं इमेज में यह प्रित्वी इसको हम उत्तरी ध्रूब बोलते हैं और इसके लिए हम तक्ष्री ध्रूब बोलते हैं तो गेंद जैसे गोल आकार का लग प्रित्वी मॉडल यह गलोब कहलाता है हम अपने प्रित्वी गलोब कहते हैं आई गलोब को देखें, गलोब पर अनेक रंग बिरंगी आकर्टियें बनी हैं, ये आकर्टियें प्रित्वी और महादीपों ऐबम महासागरों को दिखाती हैं, गलोब का अदकांस भाग नीली रंग से रंगा दिखाई दे रहा है, ये भाग प्रित्वी पर बिशाल जल रा और महादीब महासागरों द्वारा अलग किये जाते हैं यह हमारे जो प्रिथिवी का चित्र है वो आप देख रहे हैं यहां पर यह पूरा यहां सब दिया हुआ है इसमें यह यह है और यह देख रहे होगा है यह उत्तरी अमेरिका है यह दक्षिण अमेरिका है तो यह हमारा विष्ट का सीन है चित्र है इसके बाद परते हैं पर पांच महा सागर आपस महा सबसे गहरा है, ये संपूर्ण पृत्री के लगवग एक तिहाई भाग पर फैलाए, इसका सबसे गहरा है, मेर यानागर्थ है जो लगवक 11 किलोमीटर घहरा है इसे भी जान लेंगे गुलोब का कागजी पर सम्तल प्रस्तिर करन मानचेत्र कहलाता है प्रित्वी पर बहुत बड़े इस्तल खंडों को महादीप विसाल जल राशियों को महासागर कहते हैं अब पढ़ते हैं आगे प्रित्वी के लगवक 29 पित्षत भाग पर फैला इस्तल साथ महादीपों में विवाजत है ये महादीप किरमसा एसिया एवरोब अपरीका उत्तुरी अमेरिका दक्षिनी अमेरिका आश्टिलिया अब अन्टार्टिका है इनमें एसिया सबसे बड़ महादीप है हिमारा परबत पर इस्तित विष्ट की सरवच परबत चोटी मांट एवरेट इसी महादीप पर है इसकी उचाई 8848 मीटर है एसिया में विष्ट के लगवक 69 पित्षत जंसंकिया निवास करती है विष्ट के मान चित्र को देखिए हमारा देश भाग तेशिया म मेदान से उक्ते हैं शामन तहाइस्पास के धरातल से उंचे उठे भाग परबट कहाते हैं इन का सिखर संक्चुद अत्वस संकुवकार होता है परबट साधानता समुव में पाजाते है इन्हें परबट सिरनी कहते हैं पाहड़ियों की उचाई से क्म होती है बिस्द की अध्यापक की सायता से इन्हें 20 मांचित पर पहचान ये प्रितिवी पर तुलनात्मक रूप से मुझे उठे चौरस इस्तल भाग पठार कहराते हैं प्राया पठार की का उपरी भाग उबर खावड होता है इनके किनारे सामान एता खड़े ढाल वाले होते हैं पिछली का अक पठार अरब का पठार और कोलोरेड जायर जांबे जी लिपोपो परागीवामेजन मिचीसिपी मिसारी और सेटला, डेश, टेनुब, टेम्स, रायन, गोलगा आदी है, नील नदी बिसकी सबसे लंबी नदी है, अध्यापकी साथा से 20 मानचेत्र पर इन नदीयों का अब रूकन करें, हमारे देश बहरत, अगले प्रिश्ट पर दिये गए मानचेत्र में, अपने देश बहरत के प बंगाली खाड़ी है, पश्चि में अरब सागर है, लक्षड में हिंद महा सागर है, हिंद महा सागर का नाम हमारे देश बहरत के नाम पर पड़ा है, मानचेत्र तो देखो, बहरत परोसी देश को नाम, लिखना है यहाँ पर हम यह देख रहे हैं, हमारे परोसी देश पर और यह सागर हैं इस परकार हमें देखे लेंगे अब हात में 28 राज़ आपम 9 के अंदर साशचत प्रदेश है इनका बेवन इस प्रकार है देखे लेंगे 28 राज कौन-कौन शेस है नमब एक आंदर प्रदेश किसी राज धानी है द्रावार नमब दो रौड़ाचर कंनाटक बंगलूर और केरल की राधानी त्रह अनंतप्रम है और तेरे मद्ध ब्रदिशारा राधानी भौपाल है इसका पड़ते हैं महराष्ट्र की राधानी यह बंबई है और मडप्र की इंपाल है मेंगाले की स््रीलाउंग है सत्रमिजोर्म की आई जोल है नागालेंड की कोहिमा है और पंजाब की चंडीगर है राजस्तान की जैपुर है और शिक्यम की गंगटोक है और तमिलाडू की राजधानी चेन नहीं है तेलगाना की हर्दराबाद है और तृप्रा की अगरतला उत्तर प्रेदिस लगनाओ उत्तर खंड देह केंदर सासत प्रेदेश के नाम और उनकी राजधानी अंडवान और निकवाद दीर समुहनी की राजधानी पोर्ट बिलेयर है चंडीगर है तो इसकी राजधानी चंडीगर है इसका दादरा और नगर हवेली इसका सिर्वासा दमन और दीप इसका दमन है दिल्ली की राज पूंदुचेरी चंम्मू कस्मीर की राधानी गया की ममों कस्मीर लद्दा की राधानी तो ये अमारे प्रता से आई हैं प्रुमक्स काँ परुप से बिद्वताओ से बराय यहां उचे प्रवत, बिसार मनान, पठार, अबम मरसुतर पाए जाते हैं प्राकिर्तिक सरचना के अधर पर भात को पांच भागों में बाटा गया है अब पढ़ते हैं उत्तर का परवती भाग, उत्तर का बिसार मनान, थार का मरसुतर और देच्छड का पठारी भाग, तटी मनान अबम दीप समून अब पढ़ते हैं उत्तर का परवती भाग इसका विस्तार भाद के उत्तर में जम्मू अयम्जम Cumir से लेकर अड़ोचल प्रदेश तक है इसे हिमालय प्रवत के नाम से जाना जाता है हिमालय प्रवत मालत तीन समान अम्तर स्प्रवश सेड़ी से मिलकर बनी है ये किर्मसा ब्रहत हिमाले या हिमांगरी हिमाचल या मद्ध हिमाले अबम शिवालिक है उत्तर के मदान भाग में बहेकर आने वाली अधिकांस नदियों का उद्गमिस्तल हिमाले है अब नमब दो पढ़ते हैं उत्तर का बिसार मदान इसका निर्मार्ड हिमाले से बाहर, भेहकर दक्षड की ओर आने वाली ताथ पठार से बहकर उत्तर की ओर जाने आने वाली नदियों के साथ आई उपजाओ जलोड़ मिठी से हुआ है भात में इसका विश्तार पंजाब से लेकर असों तक है यहां बहने वाली प्रमुक नद देश में बिसाल डेल्टा का निर्मान करती है नम्बर तीन आता है थार का मरस्तर भाद के पश्चिमी भाग में राजिस्तान राजिस्तित है इसके पश्चिमी हिस्से में सेक्डो कुलूमीटर लंबा चोड़ा बालू का विस्तार है इसे थार का मरस्तर कहते हैं यहां बरसा बहुत कम होती है जगह जगह रेत के तीले दिखाई देते हैं जिने बाल का स्टूप शेंड डियोन कहते हैं यहां आब आब अगम का एक मात्रे साधर उठ है इसे रेकिस्तान का जाज भी कहा जाता है अब आधा द्रक्षण का पठारी भाग उत्तर के बिसाल मनान के इन में से प्रमुक है बुंदिल खंड पठार बगेल खंड पठार चोटा नागपुर पठार मारवा पठार और दबकन के दक्कन का लावा पठार आदे इस भाग में चंबल बेतबार टोंस सोर नरमदा तापी दामोदार महनदी गोदाबरी कृष्णा आब हम कावेरी पूरब पश्यम में समंद्र तटके सहरे लंबे और सक्रे तटिये मनान हैं पश्यम की ओर के मनान को पश्यम तटिये मनान तब पूरब की ओर के मनान को पूरब तटिये मनान कहते हैं हमारे देश में समंद्र के मत अनेक दीप हैं कई दीपों के समहूं को दीप समहूं कहते करेके यहां के पेंड़ पॉधो एवन जीब जन्तूं के विविता पायाती है हमारे देश में मुख रूप से पांस प्रिकार के बन पायाते हैं नमर एक सदावार बन पतजड या पढ़पाती बन मरस्तुली या काड़ेदार बन परवती बन और बेदान चली या डेल प्रिकार के बन अधिक बर्सवाले गरम इस्तानों पायाते हैं यह बन अतियन भिगने होते हैं जीब जन्तूं अब पतिजड या पनपाती बन इन बनों को मांसुनि बन भी कहते हैं पर बर्स में एक बार सीत काले के अंत में यहां पाय आने वाले बिक्ष अपनी पतिएं गरा देते हैं इसलिए यह नहींद पतजड या पनपाती बन कहते हैं इन बनों का बिस्तार पश्श्यम बंगाल, बिहार, उत्तर पृदेश, मत प्रिकार के बनों में शीशम, नीम, महुआ, बर्गत, पीपल, अउला, शेमल, पिलास, वेल, खेर, आद ब्रच पायाते हैं नमब त्री आता है मरस्तिलिय या काटेदर बन इस प्रिकार के बन कम बरसा वाले पठारी और मरस्तिलिय इस्तानों पायाते हैं इन बनों में कीकर, खजूर, बवूल, खेजड़ी जैसे काटेदर ब्रच और जढ़ियां पायाते हैं भात में इनका बिस्तार पश्चिमी एवम, मद भात के कम बरसा वाले पठारी इस्तानों में तथार के मरस्तिल में हैं प्रवती बन किसे कहते हैं प्रवती चेतरों में बरती उचाई के साथ तापमान अवम बरसा में परवरतन होता है इसके काट प्रवती चेतरों में बिस्यस प्रिकार के बन पायाते हैं प्रवतिय बन कहते हैं भात में इन बनों का बिस्तार हिमाले बिंद्याचल सत्पुरा पश्मि घाट प्रवतों पर है हिमाले छेतर में देवदार चिनार इस्प्रूस सिल्वर फर जून पर पाइन वर्च आजब्रच पायाते हैं दक्षर भात के प्रवतिय बनों में मंगनो नारियल तार सुंद्री आजब्रच पायाते हैं इन बनों का स्रवादीक विस्तार पश्यम घार बंगाल केने सुंद्र से जाना जाता है प्रमक बन जीप पढते हैं भन के रहने वाले बन में रहने वाले जीप जान्त भावास ze जहां बेश्च्ट चंद रूप से बिच्वन करते हैं, हम रहते हैं जन संगय पर दिकान हमारे बनों की कती से बिनास होते जा रहा है और बनों के छेत्रफल घरता जा रहा है जिस से बन जीवों की संग्या बड़ी तीजी से घरता जा रही है कई बन जीव लुप्पी होते जा रहे हैं इन्हें बचाएं रखना आवज़ चेकर क्योंकि ये प्रयावण संतुलन में सहाइक है अब आगे पढ़ते हैं बन जीव की शुरुच्छा विकास अबम सुतंतर पेशने के लिए सरकात द्वारा राष्टी योद्ध्यान वन जीव अब ब्यारन अबम पक्ची भिहर आद की स्ताफना की आती है इन्हें में मानब द्वारा बन जीव का सिकार करना बरजित है